विपत से प्रधान मस्त्री का ये काफिल आगे बढ़ता हुआ चुकि अमर जवान ज्योती पर सबसे पहले फ्रधान जली अर्पित करना इस कारिक्रम का बहुत मैतपून हिसा क्योंकि जिस आजादी को जिस गरतंत्र को जिस रिपब्लिक को हम हर साल मनाते हैं उसके पीछे ज किया जाए गरतंत्र दिवस के दिन अगर तो फिर सबसे पहले जवानों को नमन करेंगे प्रधान मंत्री और उसकी बात सी ले परेड़ वाला जो द्रिश्य है उसका इंतजार देशवासी आज कर रहे हैं हर साल बहुत खास हो जाता है यह सब रक्षा मंत्री राजनात अगवानी के लिए पहुंचे हैं राजनात सेंग को आप देखेंगे और साथी साथ उससे पहले जो ग्रिश्य आपने देखेंगे हैं पूरी कैबिनेट प्रधान मंत्री की वांजूद उस राश्ट्र को समर्पिया में जहां महमान बैठे हुए है प्रधा और गौरव इन भावों का संगम है राश्ट्रे समर्पिया मंत्री की अगवानी के लिए रक्षा मंत्री श्वीराजना सिंग समर्पिया में जहां महमान पर आगमन देश के माननी प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी का रक्षा मंत्री, रक्षा राज्य मंत्री, रक्षा सच्व और तीनों सेनाओं के अध्यक्षों से मिलते हुए और राष्टे समर समारक की ओर ठीरे ठीरे पस्थान करते हुए माननिय प्रधान मंत्री बेस्टोइंग रक्षा मंत्री, रक्षा राज्य मंत्री, रक्षा सच्व और तीनों सेनाओं के अध्यक्षों से मिलते हुए और राष्टे समर समारक की ओर ठीरे ठीरे ठास्थान करते हुए माननिय प्रधान मंत्री प्रधान मंत्री करते हुए लए प्राष्ट अर्धान मंत्री इश्वटे इस प्राष्टी पारिव और के अर्धान टी किन मेर रक्षा लेंग उने हुए और को श्रीं ने मिलती हुए ती निन दिए इस यालोरी it deserves our deepest gratitude the Prime Minister will now lead the nation in paying homage to the immortal soldier by laying a wreath at the memorial the circular wreath symbolic of eternity the continuity of life a circle with no beginning and no end the evergreens used in the wreath signifying everlasting life the wreath laying will be followed by two minutes of silence to honor and venerate our immortal soldiers those for whom the nation's safety and protection and integrity came first always and and every time oh it was a month you dora push panjali arpit karne ke baad antar siwa gharad salami shas rothir shok shastra prasut karthay झाल झाल तो यह तस्वीर लाइव प्रधान मत्री नरेंद्र मोदी श्रधान जली अर्पेट करते हुए तम तमाम जवानों के नाम जिनके चलते राश्ट्र आज गर्द तंत्र के रूप में पहचाना जा रहा है वार में मुरियल अमर्जवान जोती प्रधान मत्री का नमन अंतर क्लाक्ट्ट्! झाले बिलामे शास। अंतार कला का सा जए शास। ज ज हुआब झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि कर दोता है झाल झाल कि आता है, खेज सुपती और कि पीजिए hen जाम जामाया जाम हो गजाएगा जो कि लेख़ाद ही श्राद हो प्रूदात जंद झाल जाम हो प्रूदा जड़र जम पान कि लेख़ा है जिएजा है टार इन की जड़र है जड़र जड़र दो दो मुद़र जड़र खीज़र कि अजैं कि अजूब सब्सक्राइब झाल झाल काक्टाशशना झाल झालह आपके साज़! अंतर्ष नेड़ अदग्, बाज़ सस! the buglers sounding the rouse and the guard commander ordering Salami Shastro salute with arms marking the completion of two minutes of silence a silence where quiet meets calm and time becomes tranquil our hearts beating for those which now lie still time moves on to create a present but in its wake it leaves behind stories memories and heroes some sung but many unsung and today as we celebrate our 75th Republic Day here in New Delhi and so many of us are witnessing this celebration from the secure and comfortable spaces we inhabit our men and women in uniform stand firm and committed guarding and protecting the length and breadth of this beautiful nation we all call home across dry deserts and snow clad mountains along a long coastline and international borders keeping us safe and secure the Prime Minister now moving towards the ceremonial digital book which is kept there to put down his thoughts of gratitude I amur shaheedon ko raashtra kanaman maananiya prudhan mantri dwara shraddhaanjali arpit ki gai this time in unkeesat raksha mantri raksha sachiv cds or tino senao ke athyaaksh I amur shahe. का बलेदान हमेशा प्रेणा देगा आने वाली पीडियों को अब डिजिटल पुस्तिका में अपने विचार और अपने मन के भावों को दर्च करेंगे माननिय प्रधानमंत्री कैसे शब्दों में बांधें त्याग तुम्हारा कैसे भावों के समंदर को समेटे हम जब देखते हैं नाम तुम्हारा तुम मुझसे परिचित न थे मैं भी तुमसे मिला न था तुमने जीवन दे दिया मेरे लिए रहू मैं सुरक्षित हरदम और मेरे जैसे सब रहे सुरक्षित ये देश हमारा मेरा तुम्हारा रिष्टा हया तूट हमारी मात्रिभूमी है एक तुम्हारा कर्म उत्कृष्थ है तुम्हारा बलेदान श्रेष्थ है The call of duty when it beckons drowns out everything else. Every soldier considers it a matter of honor to fight for the country and that's what makes this sacrifice so supreme. Because the call of soldier answers raises no doubt, no questions and no second thoughts. Prime Minister Narendra Modi will now depart from the National War Memorial after paying homage to the immortal soldier who lived to serve and served to save. And as the Prime Minister leaves the National War Memorial after the wreath laying ceremony and moves towards the saluting base at Rajput, he carries with him the gratitude of a nation for those who protected this country and a deeper responsibility to lead the nation towards a future that is equitable and secure for all. Yes, the focus will now move to the saluting base where after the arrival of President Draupadi Murmo, Kartavya Pat will resonate with the medley of sounds, the clip-clop of hooves on the tarmac, martial music, the crisp crunch of marching boots, the mechanized rumble of military machine, beautiful folk music, the roar of fighter jets and of course repeated applause of a highly appreciative audience here. We're now at the saluting days at Kartavya Pat, where we await the arrival of the Prime Minister. The first glimpse of Rashtrapati Bhavan and you can see the Presidents of India and France, Srimati Draupadi Murmo and His Excellency Emmanuel Macron as they emerge from the Grand Darbar Hall, bedecked with a shining chandelier and velvet tapestry. Both of them being escorted by the Military Secretary, Major General Ranjit Singh Manral and the Deputy Military Secretary, Group Captain Abhay Fansalkar. The ADC's Major Rohit Raskotra and Squadron Leader Saurabh Sharma. Escorting the two Presidents as they move to the forecourt, wherein we've got the President's bodyguard in position to give the salute to the Supreme Commander and then escort her to the saluting base on Kartavya Pat. . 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 साथ में अनुशासित धंग से आगे बढ़ रहे हैं ADC स्कौर्डन लीडर सौरप शर्मा और ADC मेजर रोहित रसगोत्रा प्रेजडेंट बॉडिगार्ड द्वारा राष्ट्रपती श्रीमती द्रौबदी मुर्मू को राष्ट्रिय सेल्यूट दिया जाएगा नैशनल सेल्यूट के पशचाथ राष्ट्रपती महोदिया इस वर्ष के गारतन दिवस के खास महमान के साथ एतिहासिक बगई में करतव विपत की और प्रस्थान करेंगे करते हाएब करते हैं The smartly turned-out President's bodyguard in the forecourt of Rashtrapati Bhavan on their magnificent horses. The senior-most regiment of the Indian Army, that is 251 years old since its raising in 1773. A unique and distinct regiment as it carries out mounted ceremonial duties for the President. Their officers and men, excellent horsemen, trained tankmen and paratroopers. And now you get to see the special presidential carriage that is making its appearance at the Republic Day Parade after 40 years. The horse-drawn buggy that has gold-plated rims and looks extremely comfortable was used by the British in the pre-independence era and later remained with the Rashtrapati Bhavan. It is used now for Republic Day functions. In fact, it was used till 1984 and then discontinued. It, of course, has an interesting history as it became part of India's history post-independence based on the toss of a coin. Initially used by the President for ceremonial occasions, everyone really excited to see this unique buggy. This is a question. मानने अराष्टापती श्रीमती दृपती मुर्मु का अगमन हुगा इस वर्ष के गनतनत दिवस के हमारे खास महमान फ्रांस के राष्टापती शी एमानुल मकृंका मानने प्रदान मंतरी शीनरेंडर मोधी का स्वागत राक्षामंतरी शीराजनाथ सिंह दारा आरे कारी करीजर के लाज़ ने लेजे का ग। लीजाने, क हमक्या लेजिए के लिजाने के लिए लिए था के लगाते हो. and we are all waiting with bated breath to see his beautiful Bandhani turban with a matching cravat his choice of the turban and formal attire quite a matter of interest for everyone who is here Prime Minister Modi being received by the Raksha Mantri Sri Rajanath Singh, the Chief of Defence Staff the three Chiefs of the Armed Forces the Raksha Raja Mantri Sri Ajay Bhatt and the Defence Secretary Sri Giridhar Aramani as he makes his way to the enclosures where the ministers from the cabinet states and their families are all happy and excited to see him and greet him on the occasion of the Republic Day Prime Minister Modi has always made it a point to personally greet as many people as possible who are on either side of Kartavya Path on this special day and as was mentioned earlier there are special invitees this year too to witness the parade invited on the Prime Minister's behest women workers from the electronic manufacturing industry guests who have featured on the Prime Minister's weekly radio program Monkey Bath space and rocket scientists from ISRO farmers from the agricultural sectors and professionals from other fields all seated in these special enclosures you can see the Finance Minister and other dignitaries the External Affairs Minister Mr. Jayashankar Mr. Rajashankar ये सब्सक्रावें गड़तन्तर दिवस का हिस्सा बन रहे हैं और विशेश अनुराग उनके प्रती प्रदाश्यत करते हुए मानिय धन्मांतरी श्री नेरेंद्र मोडी बहुत ही खुष्णूमा आवसर चिर्स्मरनीय अवस्मरनीय पचतरवा गड़तन्तर दिवस हैauen सैंसर दिजव अबस्टन्स स्क्राव शेयन थे augen रखन प्रदेश्व फ्रदूच स्यूंäg अरखनुनिभ खनकर भी आखान पस्तटन्तर च्रावा खाड़तन्तर और दिवसरें प्रवसमा the other dignitaries who are present here, the three service chiefs, the CDS. We're all now waiting for the President of India and the President of France to arrive here. As the Vice President makes his way to the special enclosure, कहारी डिम्हेश कि झाल ते लिरी रेकाने करуч anál स्थिय टानो गजर कारे निर्य पाउ Seriously Named कि जितने अच्छन अच्छन कि तेडार टढvell deze य特 वीरी नियत था है अज्ट टानो मैंनीम ही ऺ्ली ही खुशन धि रुब विर ट्युप्पव यंपbod अच्छाब्स प्राव स्टार यहीं पूंप प्राज कोजदे डिर्ष सेमानिया घ्रापदी नंके साथ इस वर्ष के गनतन दिवस के खास मेहमान वर्ष के राष्टेपती शीमानिया भारत कि राष्ट पबादी मुर्मू मैक्रों आकरशक बग्गी में राइसीना पहाडी से कर्तव विपत की उरग्रसर हो रहे हैं राश्चपती महोदे का ये काफिला प्रेसिडंट बोडी गार्ड की यूनित और यहां कर्तव विपत पर प्रतीक शारत माने ब्रधान मंतरी शी नरेंदर मोदी रक्षा मंतरी शी रक्षा राजमंतरी शी अजय भठ तीनों से नाव के प्रमुक चीफ अफ डिफेंस स्टाफ और उपस्थित जन्समू उतकंठा से सब की निगाहें राइसीना पहाडी की ओर विशिष्ट आमंतरित महमान तेरा हजार के आसपास देश के कोने कोने से पहुँचे हैं साथ ही वरिष्ट अधिकारीगण विदेशी राजनाईग भी हमारे आज के इस राष्टिय कौरव पर्व का हिस्सा बन रहे हैं देश की प्रगति में प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से योगदान देने वाले वो सभी लोग आज अपने आपको गौरवानवित महसूस कर रहे है जो करतव पत पर मौझूद है और जो नहीं भी मौझूद है वो इंद्रिश्यों से उसका आनंद ले रहे हैं सिर्प अश्यूंब टीजू जोग ऑफ्ट्डिन कोर रूबस तर चार चार प्रूफ और जो आन दि पन उवर इंद पर आव इंद एंद्सट कर लेंद्स हाथ है अप्रेश आंगे इंद्सक्तर चार लोगदी हैं डाउन करतावेबद मेकनाइस्ट कॉलम्स हो चाहें वो सशस्त्र सेना बल हो केंद्री मंत्यमंडल के सदस्य यहां पर मौझूद है करतावेबद पर और हवा में स्वर लहरियां गूज रही हैं अतस्वागतम शुभस्वागतम पर जो संकेत है माननी राश्कति महोडेया के करतावेपत पर आगम लादा Ananta Sutra Ananta Sutra, the endless thread textile installation displayed behind the seated spectators by the Ministry of Culture and you can see these visually stunning sarees, panels that have been mounted here a total of 1900 sarees and drapes from every corner of the country Each panel has a QR code that when scanned gives you details about the weave and embroidery or other embellishments used on it This is a tribute to the woman power of India the millions of weavers who have preserved the timeless traditions and passed on the skill through generations The installation here also includes a 150 year old saree You can see the President's bodyguard in symmetry moving towards the saluting base handpicked by the President's Secretariat from mainstream armoured regiments This unit has been taking place taking part in several peacekeeping operations as well The President's bodyguard The President's bodyguard Commandant Colonel Amit Mirwal And the President acknowledging the greetings of the spectators who are seated on either side of Kartavya Path A nation proud to be led by a woman President Ladies and gentlemen President Macron and President Murmu using the traditional Indian greeting Namaste with folded hands which has now become a global greeting The atmosphere warming up here as the mist and fog slowly lift to reveal to reveal the radiant faces the joyous crowds that have assembled here Prime Minister Modi greeting President Murmu and of course his friend the President of France Emmanuel Macron a warm embrace and a handshake an exchange of words as they set the tone for the celebration of their partnership The President being introduced to the Raksha Mantri the Rajya Raksha Mantri the Chief of Defence Staff and the three Chiefs General Anil Chauhan General Manoj Pandey Admiral Hari Kumar Air Chief Marshal V.R. Chaudhary President Macron making it a point to shake hands with each of our dignitary as soon as the Presidents and the Prime Minister reach their designated seats as they climb up the short span of stairs a 21-gun salute will be given by the ceremonial battery of 871 Field Regiment using the 105mm Indian Field Gun and as the thunderous sounds of the guns resonate across the entire Kartavya Path heralding the start of the parade under the patronage of the Supreme Commander the national flag will be unfurled and the national anthem will be played by the military bands positioned across below the national emblem the lion capital of Sarnath everyone present here and those watching us at home will also stand in honour and respect of the tri-colour unfurled on the 75th Republic Day on the official official of the public when one does the news is how does the order of the national flag and the flag all our our the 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 बालन जो अब आलन जो खोगाई चाहिज जो है रुष्ट नप्राइच्चिस जाजब झालन नगए जाएच्चिस जालन चाहिए्ट कर दो कर दो कर दो सुछ कर दो कर दो कर दो कर दो अबोरी वगार बेड़े वे दिए लगे था रहा है गिए ए बोने अगेवी पॉझा बोल्स अरीजिग अज़े हैं अन्स-गके ती इसकार इस चारें इंडे श्क्राइडरा भॉड़ धाना है इसकार प्रेड दो इंडें और स्वी तर बार्फ बहूझ अडैरा इस तो यह य C over here for the first time heralding the parade a band comprising 112 women artists playing different types of folk and tribal percussion instruments the Dhol and Tasha of Maharashtra the duck poof from Telangana the Dhaka and Dhol of West Bengal the shank the Chenda Dholu and Kunita of Karnataka Nadaswaram Tutari and symbols all playing to Raag Revati of Karnataka music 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 जाल नारी शक्ति का पर्चम गनतंत्र दिवस परेड की शुरुआत में शंक ध्वनी होचकी है ये है शुभारम जमीन और आकाश दोनों तैयार दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र के भव्य गणतंत्र उत्सव के लिए भारवत के गौरव के उमंग के रंगों को अब चमकते हुए देखे निगाहें आकाश की ओर क्योंकि कानों में आ रही है हेलिकॉप्टर के रोटर ब्लेड्स की आवाज कोरे के आस्मान में इनकी लाइट्स इनका प्रकाश देखता हुआ द्वच फॉर्मेशन में चार मी सेविंटीन हेलिकॉप्टर्स उड़ान भरते हुए जलामी मंच की ओर फॉर्मेशन का नित्वत्व विंग कमांडर आनंद विनाएक अगाशे कर रहे हैं उनके साथ विंग कमांडर आधित जस्वाल राश्टे ध्वच के साथ उड़ान भरते हुए करतावे पत पर गंतांत्र दिवस की भवे परेट का नेत्रित्व संभाला है परेट कमांडर लेफटिनन जनरल भवनीश कुमार जनरल ऑफिजर कमांडिंग डेली एरिया ने दूसरी पीडी के अधिकारी लेफटिनन जनरल भवनीश कुमार जनें दिसंबर 1989 को पैराशूट रेजिमेंट में नुक्त किया गया था डिवेंस सर्विसेस स्टाफ कॉलिज हाय कमांड और नाशनल डिवेंस कॉलिज के पूर चात्र जनरल ऑफिसर ने नवंबर 2023 को जनरल ऑ और परेट कमांडर के ठीक पीछे अपने वाहन पर सवार परेट के दुद्य कमान 2IC मेजर जनरल सुमित महता मेजर जनरल महता को जून 1992 में कमिशन प्राप्थ हुआ राश्टे रक्षा अकादमी खडग वासला और भारती एसेन्य अकादमी दहरादून के पूर्व छात्र मेजर जनरल सुमित महता उन्हें सिना कमांडरों और सिना ध्यक्ष प्रश्चस्ती पत्रों से सम्मानित किया जा चुका है सन 2010 में भारती राश्ट्रपती द्वारा विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया जा चुका है परेट के 2IC मेजर जनरल सुमित महता करतावे पत्पर अब वो परमवीर वो युथा जिनोंने बाजी पलट दी दुश्मन को नाकों चने चबा दिये मौत से आँखों में आखें डाल कर जूजे और वीरता की कहानिया बन गए स्वागत कीजे परमवीर चक्र और अशोक चक्र से सम्मानित वीरों का परमवीर चक्र से सम्मानित सुवेदा मेजर ओनरेरी काप्टन योगेंद्र सिंग यादव और सुवेदार मेजर संजे कुमार और इनके वाहन के ठीक पीछे अशोक चक्र से सम्मानित मेजर जनर्डल सीए पिछावाला सेवा निवरित लेटिनन करनल जसराम सिंग और करनल डी श्रीराम खुमार परम वीर चक्र युद्ध के समय असाधारन वीरता के लिए और अशोक चक्र युद्ध के स्वा जान की बाजी लगाने वाले वीरों को प्रदान किया जाता है आफ यह जाता है कि व्छुदियोगा है जालते वैंडर कुम सिंगे प्रीकिन अ स्कुम्कО्रीओ का थान विव्यव क्याँ के संब उप juर I क् hermanzan तू औौस बहाइबान दें चेफ भूंज अवद बhalf annihilation वहां rif神 सी स wenn बूस्याम उज विय्ओन उ ip concealer जैसे वार में वार्ट-री वार उनल वार इյर स्कार वार जानुजन कन विर भ्ला वार्य जाए टaters भोहां सेलेक्श तेस्ट अच्छेन लेस्ट थोगिने के लिए भ्या जिए्ट कर दिए काई परीजार। कि मैं भूले इन फिर प्रइब भार्ब का राइट 10rav श्रूप प्रूप्न पारिज कर से निजिक भूजए नच्छ पार्फ नच इन पर रिस भार्व पारीज गार्ड वारिश प्रेज परिष थे श्यूल य वत्तीरत के अपनria प्रेंग इन तरूपस ने रिए प्रूप्त क जाने टेस्ट छूम्हेंक श्रोड़े लागी आजिज़ चेस्ट आज़ आज़ां टेटीए तो भी युट तभा जाल समय और प्रेस्टिन के लेद टीज़ के ले लिल ज कैसे ट। मार्कें अर्णिक देप्टेश्य के लिए इंट यह अबस्ट थाइ के अटड़िन करन चूल रेख थाट्टेश्टे लेख्टी अल्टबर्ग इस स्वाट्री एक लिर्व घ्क यूट्डिंग इन स्वींटार राफ्य यह न्युट टीटैर्र के बाफ्याने झार्खी लेखि अबस्ट बेर अष्ट इध इन लगवाद ऑाजा बट गूबaining न Alright cavalry charge in history when he took on the turks at the battle of haifa on the 23rd of september 1918 and this day is two days celebrated as its battle on a day or haifa day करते विपत्पर सलामी मंच के सामने अगली टुकली टैंक T-90 भीश्म की है जिसका नेत्रत्वर 42 बखतरबंद रिजिमेंट के लेटनेंट फैस सिक धिलन कर रहे हैं भीश्म टैंक तीसरी पीड़ी का मुख्य युद्धक टैंक है जो 125 मिलिमेटर स्मूथ बोर्गन से लैस है खातक वार करता है दुश्मन पर रक्षा करता है देश की सिमाओं की लेजिमेंट का आदर्श बाके करम शौर्य विजह है भारत की उन्नत सामरिक शक्तिका प्रदर्शंक करत विपत पर देश का 75 अर्वा करतांतर दिवस्समारों T-90 भीश्म रात के समय भी दुश्मन पर प्रहार करने में सक्षम है और इसके ठीक पीछे है नाग मिसाइल सिस्टम अग्डी तुकली मेकनाइजड इन्फेंट्री रेजिमेंट के नाग मिसाइल सिस्टम की है जिसका नेत्रव 17 मेकनाइजड इन्फेंट्री रेजिमेंट के कैप्टन अभे पंडित कर रहे हैं नाग मिसाइल करियर अतरिक्त पहियों वाला एक विस्तारित लाइसेंस नेर्विट बीमपी टू है जिसे भारत में सारत नाम दिया गया है इसमें कुल बारा मिसाइल्स हैं जिसमें छे रेडी टू फायर मोड में रहती हैं और छे स्टोरेज में बारती सेनाओ के सरवुच कमांडर देश की राष्टपती मानेनिया शिमती द्रौपती मुर्भू को स्पार्ट सैलिट कैप्टन अभेपंडित द्वारा नाग मिसाइल सिस्टम के ठीक पीछे है बीएमपी टू बाई टू के नेतरत ट्वेंटी ट्री गार्ड्स के लेफटेनन्ट शिवम सिंग कर रहे हैं अरतनाम का आईसीवी बीएमपी टू शक्तिशाली आयुध युक्त अत्या धुनिक और रात्री युद्ध क्षमता वाला एक उच्च गतिशीलता वाला इंफेंट्री कॉमबेट वीकल है राद में चार किलोमेटर तक की दूरी में किसी भी अग्याद दुश्मन को नष्ट करने की इसकी क्षमता है युद्धोश गरूड का हूँ बोल प्यारे बीएमपी टू बाई टू के का आदर्श बाग पहला हमेशा पहला प्यारे अजिवान इन पोर्फिकल्ट से लिडेश्ट इसेंट इन आणसेले शरत रवे प्राव है तो ज्यारिश्म प्राजब ट्रॉबग अँन खरी विदकनल इसे यह डिए झालाम यह विट घ्यार यहा इस इक वारीश कूछ फिए प्रॉप फट घगू एंड में दिखर को विद् लब्षिखशबराय दեշ लखर्दाबन बढोर लगत विजसे हराग कानईन की तौकार्टव लखव पूलिघमा स्व Доश्याल seperti ले마ू करेसी लेकर का vlog अपने शुrama के मझादी बकारिबants की शु कि थान अन। the crowds here all agog with excitement because they're seeing these vehicles for their first time a perfect opportunity for the Indian Army to share glimpses of the equipment that they have at their disposal behind the all-terrain vehicles we have the pinaka of the regiment of artillery led by lieutenant Priyanka Sevda the pinaka multi-barrel rocket launcher system is an indigenously designed developed and manufactured medium-range all-weather free flight artillery rocket system fully automated this offensive weapon system with each launcher boasting of 12 rockets developed by the DRDO pinaka is a vital component of the offensive operations of the artillery sarvatra izzat o ikbal their motto everywhere with honor and glory receiving a round of applause from the assembled guests we now have swati the weapon locating radar system led by lieutenant Deepti Rana of the regiment of artillery developed again by the DRDO and Bharat Electronics this is a highly mobile radar system designed for automatic first-round detection the counter battery radar is designed to detect and track incoming artillery and rocket fire to determine the point of origin for counter battery fire weapon locating radar system swati the president acknowledging their salutes as we now have the Sarvatra mobile bridging system of the Corps of Engineers led by captain Suman Singh of nine rapid engineer regiment a made in India specialized equipment for bridging over dry and wet gaps of terrain it can span a minimum of 15 meters in a single span and a maximum of 75 meters in multi span alone helicopter rather three helicopters in vick formation as they move forward and we have the mechanized column of the Indian army on the ground on the ground Lieutenant Colonel Ankita Chauhan NITRAC mobile drone jammer system का इस system का उपयोग drone पानव रहित विमान प्रणाली सिग्निल का पता लगाने ट्रेक करने और drone गद्वीदियों को रोपने के लिए यानि जैम करने के लिए किया जाता है आज के समय की चिनौतियों के लिए बेहत कारगर सिस्टम गोर का आदर्श वाक्य तीव चौकस और अब सलामी मंच के सामने इलेक्ट्रोनिक वाफेर बिटालियन की आकांशा गोम्स के नित्रतु में एडवांस रेडियो फ्रिक्वेंसी मॉनिटरिंग सिस्टम की टुकड़ी शान से आगे बॉठती हुई ये सिस्टम देश में ही विक्सित किया गया है ये अत्याधुनिक इलेक्ट्रोनिक युद्ध प्रणाली है ये प्रतिद्वंद्वी के एनलोग और डिजिटल संचार को रोपने निगरानी और विशलेशन करने में सक्षम है कोर का आदर्श वाक्य तीवर चौकस इस बार सेना की अत्याधुनिक टेक्नोलिजी का प्रदर्शन करतवे पत्पर में। तीवर सेना की अच्छिवर के लगागश प्रूसाए बाव जोंग प्रूस्ट्वंगर इसाप्रे लिए बेसे मुद्शन यजायाध प्र्यर विश्याध इसादू इसाथ प्तेन अबशेत अभिजीत को मार 50380 मिसल रेचिमिन the MR-Assam Weapon System, is also called the ABRA Weapon System, it's a medium-range Air Defense Weapon System, and is intended for the protection of its own critical assets and ground forces against a vast array of hostile aerial targets to include aircrafts, helicopters, and subsonic and supersonic cruise missiles. The motto of the Corps of the Army Air Defense is Akash-e-Shutrun-Jahi. So, the audience now, feeling the warmth of the sun, and of course, the excitement levels are going to build up. So, we have flowers, and we have colors, colors of different people from different parts of the country, all adding to diversity, variety, and beauty. It takes a lot of spirit and a huge leap of faith to get up early in the morning and arrive here to witness the parade, but definitely well worth it for each and every person who has made it a point to attend. We shared with you, Doordarshan's specially-placed cameras, giving you views, bird's-eye views, and a jimmy-jib views, and of course, close-ups catching the mood and the morale of the place. special invites, special invities, special dignitaries from all across, and in an effort to make it more inclusive, these special guests have prominently seated on either side of Kartaviyapat, and, of course, right across the Prime Minister's enclosure. Representatives of vibrant villages are also among the special guests, and this is a program aimed at complete inclusivity and taking growth right to the grassroots. Meanwhile, here, on Kartaviyapat, marching boots, military music, all continue, and approaching the saluting base, we have the Madras Regiment. Magnized Columns के बाद अब बारी है marching contingent की करत विपत पर ये दस्ता है Madras Regiment का नेतित्व मेजर जेरी ब्लेज कर रहे हैं. अब बारी है मार्चिंग कंटिंजेंट की करत विपत पर ये दस्ता है Madras Regiment भारत ये सेना की सबसे पुरानी Infantry Regiment है जिसकी उत्पत्री वर्ष सत्रह सो पचास के लिए थी 1962 का चीनी आकरवान हो 1947 और तालिस का भारत पाकस्तान युद्ध हो 1965 और 75 की लडाईया हर जगा वीरता के नए अध्याय लिखे हैं Madras Regiment के जवानोंने आदर्श वाक्य स्वधर्में देदनम श्रेया अपना तर्थ दिवाते हुए मरना गवर्व की पार इसके ठीक पीछे गडवाल राइफल्स Regimental Center 58 गूर्खा ट्रेनिंग सेंटर और 49 गूर्खा ट्रेनिंग सेंटर का संयुक्त बैंड दस्ता 75 संगीतकार इसमें शामिल और बैंड दस्ते के ठीक पीछे आ रहा है ग्रेनेडेज का मार्चिंग कंटिजेंट आकरशक वेश भूशा से सुरक्ष सुसच्जित होती है ग्रेनेडेज का ये दस्ता जिसका नेतित्व 13 ग्रेनेडेज बैटेलियन के कैप्टन अनुच कुमार धारिवाल कर रहे हैं रेजिमेंट का आदर्श वाक्य है नाम नमक निशान युद्ध गोश सरवदा शक्तिशालियन युद्ध शेत्र में उतकरिष्ट प्रदर्शन खासियत है ग्रेनेडेज की वार्श राजाराम चंदर की जय है रजान इस प्रद राज्वतव हैं युद्ध जाल युद्ध थिडिवाल प्रेजिव एंब शेजित्व रहेंगें ग्राथन के सवच्ट प्रदर्श विप्टीफ थैस्ते हैं ग्राश्नियनाओ पाम।ट इजो हो आतनी अलाए तनीज हैं रहा हैं इभाजय इन्हिता तेव सिटींचिन अवर्णा इन्हिए्टर ऊद टुम्सेंचेश हैं नीरच छोप्रा और टीपक पुनिया, सुबेदार्स in their regiment and they have brought laurels in Olympics and Asian Games for the nation. As they move forward, you can hear the strains of the combined band, Jammu and Kashmir Light Infantry Regimental Centre, One Signal Training Centre and RT Centre Hyderabad, 72 musicians led by Subedar John Zachariah of One Signal Training Centre, assisted by Naib Subedar Ramji Thapa and Chandan Mishra of the RT Centre. Playing the tune, Young India. And for the first time, we have an all-women contingent from the Tri-Services, led by Captain Sandhya of the Military Police. This team includes Agniveers and regular recruits, though they underwent rigorous training and practice in their individual areas, they have successfully managed to cohesively work together under the leadership of Captain Sandhya to be ready for this parade. 148 women soldiers from the Corps of Military Police of Army, Navy and Air Force. As the women proudly march forward, they continue to prove their mettle and contribute actively and equally in nation building. नारी शक्ति की धूम के बाद, करताव के पत पर सिक रेजिमेंट की टुकडी सलामी मच के सामने, मेजर सरबजीत सिंग की कमान में, स्वतनतुता के बाद ये रेजिमेंट भारते सेना की सभी कारवाईयों में सबसे आगे रही है, जुस्त कदमों से आगे पौछते हुए, कंदे से कंदे और कदम से कदम मिले हुए, कई सम्मान प्राप्त ये वेजिमेंट जिसका आदर्श वाक्य है, निश्च चैकर अपनी जीत करो, और युद्ध घोश, बोले सोने हाल, सत श्रियाखा. सारे जहां से इच्छा की धुन लेकर, एएडी कॉलेज और सेंटर, जोगरा रेजिमेंटल सेंटर और एसी सेंटर नौर्थ का सेयूत बैंड दस्ता और कमान सम्हाली है, सुविदार एम राजेश ने, उनके साथ सुविदार मोती नाल और नैप सुविदार बराबेंदर सिंग, बहत्तर बैंड वादक इस दस्ते में. कुमान रेजिमेंट का ये दस्ता, कैप्टन चिनमें शेकर तपस्वी नित्रत करते हुए, रेजिमेंट का दो सो वर्षों का सम्रिद इतिहास है, रेजिमेंट को पहला परमवीर चक्र प्राप्त करने का संबान भी प्राप्त है। रेजिमेंट का अदर्श वाक्ये, पराक्रमों विजयते, युद्घोष, कालिका माता की जैने। Буд Just Sam Raap ! Il AKSD Going fast to saluting base, —the Bombay Engineer Group or the Bombay Sappers, the contingent of Bombay Engineer Group and center being led by Major Divya Tyaky of 115 Engineer Regiment. The Bombay Sappers have the privilege of being the proud recipients of the highest bursts of North Coast Independence and they have not only proved their prowess in battle but also utilized their military and technical skills in the development of our nation going past the saluting base behind them the combined band of the Maratha Light Regiment Center and the chart regimental center along with the AOC Center comprising 72 musicians led by Subhidhar Ajay Kumar N. The tune, Thro. Following the ban, we have marching forward for the first time ever on Kartabia Park. An all-women contingent of the Armed Forces Medical Services led by Major Shristi Khullad with Captain Amba Samant from the Army Dental Corps. Surgeon Lieutenant Kanchana from the Indian Navy and Flight Lieutenant Devya Preya from the Indian Air Force. Followed by 144 officers of the Military Nursing Service. Strength, discipline, the dedication of women officers and unwavering commitment. And this is Kartabia Park. In the face of Salami Manch, Jai Bharati's Joshi Lee Dhun Bajata Hua Norseena Ka Brass Band. Netre Tufut Bandmaster Chief Petty Officer Second Class M. Anthony Raj Karrahe Harati N. Norseena Ka Wish Vichyat Brass Band Dustin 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 नौसेना ब्राज बैंड के ठीक पीछे है नौसेना का मार्चिंग कंटिंजेंट 144 युवा नौसेन को की ये टुकली जिसमें महिला और पुरुष दोनों ही शामिल है नेतरत्व लेटेनन प्रज्ज्वल M कर रहे हैं लेटेनन मुधिता गोयल लेटेनन शरवानी सुप्रिया और लेटेनन दिविका H प्लाटून कमांडर्स के तोर पर दस्ते में शामिल उपस्ते जनसमू आलादित रोमान्चित गौर्वानवित और ये है सलामी मंच के सामने पहुशती हुई भारती नौसेना की जहांकी जिसमें दो महत पूर्ण वेशेयों को दर्शाया गया है पहला है नारी शक्ती भारती नौसेना में महिलाओं की सभी भूमिकाओं और सभी रैंक्स में प्रवेश हो रहा है उनका और उनका स्वागत किया जा रहा है जहांकी के कमांडर हैं लेटन कमांडर भोपे जुई मिलिंद और लेटन कमांडर निशीत के एस स्वादेशी करन के माध्यम से महासागरों में समुद्री शक्ति को भी इस छांकी में दर्शाया गया है a special tableau that acknowledges the contributions made by veterans in nation building in front of the saluting base now it showcases their continued commitment in a variety of ways to building the country and sharing the responsibility of national security a salute to the indomitable spirit their inspirational growth and sustained consistent and invaluable contributions now the youngest of the armed forces the Indian Air Force the band led by sergeant c.a. daniel playing the tune sound barrier quick march and that is the buzz formation three mig-29 aircraft flying fast in big formation led by group captain Manoj Bhargav, wing commander Anup Miland Kadkari and wing commander Ankit Bhatia as we have the Indian Air Force band going past the saluting base we've got the marching contingent just behind them comprising 144 airmen and four officers in a box formation led by squadron leader Rashmi Thakur, squadron leader Sumita Yadav, squadron leader Pratiti Anuwalya and flight lieutenant Kirti Rohit incidentally Sumita Yadav had participated in the Bastille Day parade as well bringing up the rear of the air force contingent is the tableau with the theme Bharatiya Vayusena, Saksham, Sashakt, Atma Nirvana potent, powerful and self-reliant a rotating globe on the tableau highlights the air force's expanded reach you've got the transport aircraft the C-295 flown by two women air crew in the cockpit the middle portion has the Tejas and the Sukhoi 30 you've got flight lieutenant Ananya Sharma and flying officer Asma Sheik also present on the tableau in full flying gear the gender inclusive approach of the Indian air force and now the other side of the air force is the Pryas and their flight crew in the air force is the force of the air force the NITIN to do this the NITIN to do this this is the NITIN to do this a great and powerful guided missiles कि विशेशग्य हैं इन्होंने लिक्विट टिक्नॉलोजी का फिकास किया है स्वदेशी चांकी में डियाडियो में महिलाओं की भागिदारी को भूमी वायू समुद्र और साइबर अंतरिक्ष में दिखाए गया है जाकी में कई मिसाइल प्रणालियों को भी देखा जा सकता है भारत की सेन शक्ति और भारत की निर्मान में महिलाओं का योगदान रिखांकित होता हुआ भारत की तट्रक्षक बलका बैंड उत्मा दिकारी म्यूजिशन पापनूर जी बावू की कमान में सलामी मंच के सामने से गुज़रता हुआ तट्रक्षक बलके बैंड के ठीक पीछे बारत ये तट्रक्षक बलक का मारचिंग दस्ता हमारे समुद्रों के प्रहरी दस्ते का नित्रित्तों कर रही है साहिक असिस्टंट चुनौती शर्मा और तीनधिकारी असिस्टंट कमदांट प्रिया तहिया असिस्टंट कमदांट हार्दिक और असिसम्द कमदां पलवी बलका आदर्श वाक्य वयम रक्षामा वीक प्रिटेक्ट इस बलने अपनी स्थापना के बाद से 11,516 लोगों की जाने बचाई हैं, यानि हर दूप से दिन एक जीवाद। A change of color now, going past the saluting bass, again for the first time on Kartavya Pat, the BSF Mahila Brass Band, under the command of Sub-Inspector Shweta Singh. The band is playing the tune, भारत के जवान. Following the band, marching smartly past the saluting bass, we have the women contingent of the Border Security Force, consisting of 144 Mahila Praharis, led by Assistant Commandant Monica Lakra. The BSF opened its doors to the Mahila Officers in 2013, and three years later again in 2016, women became an integral part of all ranks of the Border Security Force. And this is women power. And this is women empowerment. Approaching the saluting bass, in vibrant Nehariya turbans, adorned with saffron hackles and sparkling band instruments, playing the spirited tune of Amar Senani, the CISF's women band, led by Constable Kashyap Monica Narendra. Marching with the beat, with the rhythm, the CISF's women marching contingent, led by Assistant Commandant Tanmay Mohanty, going past the saluting bass. The motto, protection and security, sunshine, spread across Kartabiyapat today. सलामी मंच के सामने अब पहुच रहा है केंडरी रिजर्ब पुलीस बल का महिला बैंट, Constable Sosa Alpapan के अगवाईब. देश के हम है रक्षक की जोशीली धुन बजाता हुआ. CRPF को अपने पहले महिला बैंट दस्ते की स्थापना कर शेयर भी जाता है. इस महिला बैंट दस्ते में सो गुपसाईटी महिला सेनानी शामेर. कर्टव इपत, रोमांच से सराबो. CRPF का पहला मार्चिंग दस्ता अब सलामी मन्च के सामने, Peace Keepers of the Nation के नाम से जाना जाता है. नेत्रत्र कर रही हैं 234 की बटालियन विशाका पट्टम की असेस्टिंट कमांडन्ट मेगान आयर. आकर्चक परिधान, अनुशास्तन, देश के प्रतिसमरपन, कर्तव परांटा, असाधहरन वीर्दा. ये है भारती सशस्तवलों की खाजियत. अब आ रहे हैं हिमवी, भारत तिब्बत सीमा पुलिस का बैंड, कर्ण प्रिय धुने बजाता हुआ, आगे बढ़ रहा है. कॉंस्टेबल अम्विका पाटिल के नेत्रत में ये हैं हिमवी रांगनाएं, सारे जहां से अच्छा की धुन पर मार्च करते हुए. और ये भारत तिब्बत सीमा पुलिस का महिला मार्चिंग कंटिजेंट, नेत्रित्व असेस्टन कमांडन्ट मोनिया शर्मा कर रही हैं। इस कवरवशाली टुक्री में तीन अधीनस्त अधिकारी और 144 अन्यर रैंक शामिल है। बारत तिब्बत सीमा पुलिस के पहादुर सैनिक हिमवीर के नाम से जाने जाते हैं, जो लद्डाक से अरोनाचल प्रदेश तक की सीमाओं की रक्षा करते हैं। प्रदेश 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 अर्देश प्रदेश प्रदेश यह जाएं। जोषपरा है सीने में हात और है हतेलियों पे जान। That is their tune, as the Defence Minister, Prime Minister and President Macron watch this special service bureau that was set up in 1963 with the aim to strengthen the lost self-confidence of the people after the India-China war. The SSB contingent now, Deputy Commandant Nancy Singler, leading this force, in addition to guarding the Indo-Nepal and Indo-Bhutan borders, playing an important role in the Naxal-affected states of Chhattisgarh, Jharkand and Bihar. The motto of the Sushastra Simapal, service, security and brotherhood. And now, warming the hearts of the people of Delhi, the contingent from the Delhi Police. The Delhi Police Band, for the first time on the parade, being led by women, bandmaster, sub-inspector, Ruyangunyo Kensei, playing the Delhi Police song. Just behind the band, the Delhi Police Marching Contingent, which is a 15-time winner of the best marching contingent of the Republic Day Parade. This time, it is an all-women affair. Additional Deputy Commissioner of Police, Shweta Sugathan, leading the smartly red-saffa-clad women officers down Kartaviyapat, to the tune of the Delhi Police song. It is indeed thrilling to know that the Delhi Police have been participating in Republic Day Parade since 1950. And coming now, on to the saluting base, the regal camels of the BSF, the ships of the desert. Registán ke jahaz ka swagat ki jiye, karthavye path par, seima surakshabal ka oon't dasta, deputy khamadant manor sengh khiichi ki kaman me. Anakarshak, Sajet, Haji, oon'to pır, BSF ke jywan, gandantantra divas parade mein tuusri bar, maila oon't savar bhaaglie rahi hai. Narajsthan ke thar laghistan, aar branch ke churchke rante ke turgum ilahe mein tuyenaat belge khe jywanon ke harooseban satthi hai. Ye oon't, BSF ka адrash waqia, jiwan parianth karthavye. कि वादी आखर्शक लिए पूट दस्ता जिसकी पीच्वेलन के दौरान की देशी प्रदिमिजियों में बहुत प्रशन सांगी थी और इनके ठीप पीछे पीसेफ का पूट बैंड बैंड मास्टर सब इंस्पेक्टर अमल चट्टो पाधियाई की कमान में पैकीस बैंड बादकों का ये दल और धुन बजा रहा है हम है सीमा सुरक्षा भल बहादुरों का दल अजर मेरे टार्ण बाल सबस्टी तार्ण बाल चलों का ये लाद। का व्येम इनके लड़ प्रणी तृट्झार्ण पान लुट प्यश्ट जाव सक्ट खेली युट के बिधे लिवाट्रिव पक्राइचर इ से लिवाट्ट इस तरना टो ए प्यू थे लिवाटा कि विवाट्ट, देह से अंड़िव Χा, उरिवह रिवाट्ट, उरिवह बिवाट्टा नुट्र चौ्ट इंड़ी बास्ट शेनली जाले वे अगजहीं अजब सवहने जाइव सिंयर अपनी कर्णन अवनुटे अआपनान. वे अजब अवेशन अजब जा टूंटन अबत्र, श्याजब करने अवंटे हम इस एंतों आपना болगदी एंगे। And now, the NCC Girls Combined Band. This is an all-girl representation this year. And the combined band of the NCC Girls, Virla Balikabitya Pietro Hilani, the NCC Girls Northeastern Region, is being led by Senior Under Officer, Yashavika Gaur and Ankita Sharma. The tune, Yes, Sare Jahan Se Achcha. And the NCC Girls Marching Contingent, the Tri-Service Contingent, all-girl band contingent of the NCC, followed by the second NCC Girls Marching Contingent, led by Senior Under Officer, Tanu Tevathia. 148 cadets, in perfect harmony, in perfect discipline, synchronicity at its peak. NCC cadets के बाद, कर्तव विपत पर, अब बारी है, राश्ट्री सेवा यूजिना के मार्चिंग दस्ते की, जिसे NSS के नाम से जाना जाता है, 200 महिला स्वयम से भी इसमें शामिल, NSS के इस दसने का अंधेत नतिकर रही है, गुहार्टी, इचित्री, निशित, निदेशाले, सिक्किम की रेजिना तमा, युवा भारत, सशक्त भारत, विकसित भारत, जैसे अभियान, अंतराश्ट्री, योग दिवस, हर घर तिरंका जैसे अभियान, देश प्रेम को पूर्थ प्रोथ करने वाले अभियानों, राश्ट्री सेवया योजना की एहम भूमिका रही है, आदर्श्वाक के मैं नहीं, बलके आख, सलामी मंच के सामने अब है, मास, पाइप और ड्रम बैंड का सेयुक्त बैंड दस्ता, 120 वारकों का ये दल है, नेत्रत विहार रेजिमेंटल सेंटर के सुवेदार मेजर कुमार राजकुमार राम, और ए-म-सी सेंटर और स्कूल के मेजर राजेंदर सिंग समाल रहे हैं, ये दस्ता धुन बजा रहा है, पहाडों की रानी, पर प invincible रजी रहे हैं, उनि है डिल्च मließलक्य रहे हैं, क्योंivia है, आप defуч już लिएल्चट श्ता, ये पोले रूद medoora स्कूल के रहे हैं, गिो बजल्चों की बजल्चों की बजल चेप बिल्सक्तिके बड़ब ठ around, रहे हैं, इंग हैकू की बजलिःू को है, and 17 this year's bravery award went to Aditya Vijay Pramani posthumously one child each in categories of bravery science and technology art and culture innovation social service and sports were selected nine boys and ten girls from 18 states and union territories each awarding getting a medal seven days ago president bruce more presented these 18 children their awards at a glittering ceremony in the capital. Notable to mention is the artificial intelligence that was used for the first time to search for feats of excellence. An essential part of the parade, these young children represent a precious resource harboring the potential to significantly contribute to the country's advancement. The bird song of the Bugun Community Reserve, Viksit Bharat from Arunachal Pradesh. Largest of the seven sisters of the northeast, Arunachal Pradesh, literally means the land of dawn-lit mountains. Burdened valleys, pristine water bodies and rich heritage which all make it untouched, unseen, unbelievably must-visit place on earth. From Arunachal, we move to the state of Haryana and the government-run program called Mera Parivaar Meri Pehchan which attempts to provide the benefits of government-run schemes to eligible families by using technology and connecting with every family in the state. Data collected and updated by the government helps empowering the residents easily, digitally. Be it procuring ration, agricultural subsidies, scholarships or pensions. Mera Parivaar Meri Pehchan canter, universities, universities, and universities have found an unusual association of international sales to be an an- 꽂-fighter wilderness. For the research, Mera Parivaar Meri Pehchan is about the national-instant livest and the laboratory-run univers. Commissioners have an unusual national-restri in this country which has a natural-restri in the state of Mera Parivaar Meri Pehchan which is a national-restri in the state of shutt- mec-demop Nishipper Bhaarar Meri Pehchan मनिपुर्देश में महिला सशक्तिकरण का अनुकरणिये मॉडल पेश करता है और विक्सित भारत के रूप में भारत के विकास का मार्ग प्रशस्त करता नजर आता है मनिपुर से मध्यभारत यानि मध्यप्रदेश की जहाकी का क्रम आतनर्भर नारी विकास का मूल मंत्र पर केंद्रित मानिय प्रधान मंत्रीशी नरेंद्र मोदी और गनतत दिवस समारो के खास महमान फ्रांस के राष्टपत्रीशी इमैनुवल मैकरो मध्यप्रदेश की इन बेटियों पर पूरे देश को मान है सूर की तरहा चबत रहा लहरे अबनी का नाम है दुर्गावाई की तलाने मारत की शोभा बढ़ाई है चंदेरे के रेशम ने दुनिया में की रती पाई है विक्सित सक्षम सशत सम्रत हमारा व्यावाई कि अबने तरहे को थिए के विक्सित बारत कि रिचेश बर्णम सब्सक्ने को चाहिए है उग्यू थिए को बहाँ कि विक्सित पारत कि विए झाल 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 झाल, THEM. झाल मटब्स लिएtek since ancient times which are still alive and prevalent in the Buster division of the state even after 76 years of independence. करताव वे पत्पर सम्रुद्ध सांस्कृतिक विरासत जो भारत की बड़ी पहचान है उसके दर्शन और 36 गड़ के बाद राजस्तान की जहाकी विकसित भारत में पधारो महारे देश के संदेश को लेकर ये जहाकी राजस्तान के बाद चलते हैं महाराश्ट्र की ओर महाराश्ट्र की जहाकी जिसमें चत्रपती शिवाजी महाराज के साड़े तीन समवे राजबिशेक वर्ष समारो को दर्शाय गया है चत्रपती शिवाजी महाराज का संगर शुंखे रूब से अन्याय और शोषन के खलाप था धन्य शिव आया धन्य महाराश्क्र धन्य शिव शाहि धन्य शिव राश्क्र जय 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 and now let's move on to the next tableau of Andhra Pradesh the tableau is on the subject of transforming school education making students globally competitive music बात क्यों मेड तक शर्विश्व रूमा थे स्वाड़ के साथ्चिछ धिष्व ट्योग्यर्प ट्रीर प्रगति कि पेसोप अलंग इस वडिश्व में लुट्च शर्व ट्रोग्ट्रमाट क्यों इस ऑन एंवत्व अट्र्र और स्वकित्ड ट्रूमन थे अंपार्व इम प् the Indian women ice hockey team exclusively composed of Ladakhic players symbolizes this journey of empowerment movement और अब सेलामी मंच के सामने धीरे धीरे शान से अग्रिसर होता हुआ तमिलनाड राज की जाकी इस जाकी में तमिलनाड के प्राचीन कुदवलाई प्रणाली यानि मिट्टी के बर्तन में मत पत्र डाल कर चुनाव किये जाने की प्राचीन परंपरा को दर्शाया गया है और अब अगली जाकी है गुजरात राज की जाकी जो गुजरात के सीमा परियतन की वैश्वित पहचान धोरडो पर आधारित है इस जाकी में गुजरात के कच्छी की संस्कृति को दिखाया गया है जिसमें कच्छी घर भूंगा, सानी हस्त शिल्प और रोगन कला सम्मिलित है जाकी में कच्छ गाउं की दृश्यावली बताती है क्यों गुजरात आज विश्व परियतन की नई पहचान है जानो या चिंधो राज मेरे भेडु जानो या चिंधो रे पैपुले जी फर रे राना दोने जूनी रा पाइपोलेजी फल्रे राना दोने अजुनी राद उतरा दिंधायोर नाने राना यतरा दिंधाय उतरा दिंधायोर नाने राना यतरा दिंधाय दिया मेडी जा पल्रे राना दोने अजुनी राद कर दो दो ओई दो वार्य वर्ण वरिव बारन वाचिद ओन तो ऑ रहन वाम जो le दो डिले, वर्स माजरत उन्या झांज दो ऌन from gujraat it's time to move on to mighaliah the tableaux opens and enchanting display of mighaliah cherry blossoms transforming the landscape into a canvas of wash and delicate shades of pink आहो… मेघालाया आकाली की जिंट्ता मिन्मिंसम्यं की खना पुर स्कां मेघालाया आकाही जुंकिरो साफं जुंकाशा प्रत्रें मिन्थिंट्य वन्नों तो वंछो वंछोया चिंकिर्यं का मेद्मार्यं मेखालया ओमा आदो तंसा इदो आराम उनो थाप्सेटल कल आप्रियो मेखालया अगाली की जिंस्ता नित्न सम्यं की हना पूरिस्कां मेखालया अगाली आप्रियो these diverse themes intricately weave together in incapsulating Meghalia's cultural richness natural wonders and communal spirit and here comes Jharkhand transporting us through the rich heritage of Tassar silk once known as Kosa or Vanya silk the tablo the tablo showcases the resilience of tribal women in production of Tassar silk और ये है विक्सित भारत सम्रिद विरासत को दर्शाती उत्त्र प्रदेश की मनोरम झाकी जो श्री अयोधिया धाम पर आधारित है देश्वासियों हाल ही में श्री राम जन्मभूमी अयोधिया में संपन हुए श्री राम लैला की प्रान प्रतिश्चा समयरों को जहांकी के अगरभाग में दिखाया गया है अज धारा के भागे खुले है पावन बिलाए राम लैला ने जन्म लिया है घर घर बज़े बढ़ाई ओ घर घर बज़े बढ़ाई यहां कुंभ की छटा देखकर दुनिया जै जै बोले नए उत्यमों ने विकास के नए रासते खोले साथ ही उत्तर प्रदेश की समरिक विकास जिसमें जेवर अंतरराश्री हवाई अड़ा नोईडा में सबसे बड़े मोबाईल मैनिफैक्टरिंग फैक्टरी इन सभी को जाकी में दिखाया गया है और अब सलामी मंच के सामने अग्रिसर होता हुआ देलंगान राजी की जाकी प्रजास्वाम्य स्थापने के पुनादी काहा निली चेने कांधी वल भाई पटेल सुभाच यंद्र पोसुलू रामजी गोंडु को म्रमधी वीरानारी आईलम मलू येंदरु योजुला समराले प्रजला हक्कुला निली पेने तेलंगाना के इस भग्य जाकी में जमीनी स्तर पर जंत्रंत तेलंगाना की आजादी आलून आंदोलन के योद्धा और उनके परंपरा को बखुबी दर्शाया गया है and the next tableau approaching the saluting base Indian Space Research Organization the Chandrayaan-3 tableau depicts the successful soft landing of the Chandrayaan-3 spacecraft on the moon near the South Pole जो रफ्ता अंत्रिक्ष की उचायों को चूने लगा भारत परिवार प्रगती पत्पर हो रहा देश आज कतिमार इस रोविक्सित भारत की पहचार आरे बत्र भास कर रहुनी से शुरू हुआ इस रो का सफर Chandrayaan और मंदल्यान से पहचा नई जाई ओपर और अग्डगन यान मिशन से रचे नया इतिहास इस रोविक्सित भारत की पहचार इस रोविक्सित भारत की पहचार the next tableau approaching is of council of scientific and industrial research CSIR the visually enchanting tableau of council of scientific and industrial research aligns with the vix it Farad theme and is on the purple revolution ushered through lavender cultivation in Jammu and Kashmir highlighting agro-technical developments the distillation unit for extracting essential oil from lavender flowers the all-women CSIR tableau showcases achievements under government's initiatives of scientific developments or electronic even such na praudiyogi ki mantrali kiya chaki salami manch ki aur aggressor hoti hui yaki samajik sashakti karan ke liye zimmedar artificial intelligence park under date this game Shashi sashtu axeiva logisticParts a child sh比較 में हात explodes योग JSON है कर दो आफंचा już और अब कर्टव्यपत पर शान से सलामी मंच के और अग्रसर होता हुआ पतन, पोत परिवहन और जलमाग मंताले की जहांकी जो सागरमाला प्रोजेक्ट पर आधारित है मंताले द्वारा महिलाओं को अवसर प्रदान करने की प्रतिबद्धिता के साथ नीली अर्थ व्यवस्था की संचालेक नारी शक्ति को इस जहांकी में दर्शाया गया है सागर कट संपन बन रहे, सफल हो रहे ने प्रयास अधित्पुई शम्ता में व्रिधी बंदर गाहु कहुआ विकाँ नारी शक्ति ने कदम मिला नभ में फैलाया नया उजास उत परिवहन से संभव हो परियतन का हुआ विकास सागर माना सागर माना सागर माना सागर माना सागर and the next tableau arriving is of ITBP Ministry of Home Affairs Ministry of Home Affairs tableau on vibrant villages through symbolism and various themes depicts how rich culture, activities and infrastructure development including roads in the vibrant villages are bringing vibrancy, holistic economic viability and prosperity. The next tableau is of Ministry of External Affairs. The MEA tableau depicts successful completion of India's G20 presidency and its achievements. It reflects India's leadership of addressing global issues in an ambitious, decisive, inclusive and action-oriented manner. अध्यक्ष पजब भारत के जिन्में आया दूर दर्शिता और सहयोग से येता इत्व निभाया मिलकर हम सब साथ चलेंगे तभी मिलेगी भो आशा से मिश्व देखता है भारत की और अब सलामी मंच के और अग्रिसर होता हुआ भारत की चुनाव आयोग का ये मनोरम ज्हांकी ज्हांकी एक सशक्त विवरन का सांगो पान चितरन कर रही है कि चुनाव प्रक्रिया लोग तंत्र एक्ता का उत्सव है साथ ही धोराती है कि मद्दाता की प्रिष्ट भूमी इस चुनाव प्रक्रिया में कितना महत्तोपूर्ण भूमी का निभाती है मैं भारत हूँ, ताफ़त है मुझमे हम भारत कोनत मस्तक है, हम यो था के दो हस्तक है हम भारत माग्य विदाता है, हम भारत के मत गाता है और अब सलामी मंच के ओर अग्रिसर होता हुआ केंद्री लोक निर्मान विभाक की जहांकी सेंट्रल विस्टा विक्सित भारत का प्रतिबिम्ब इस जहांकी में कर्तव व्यपत नया संसत भवन नव स्थापित नेताजी सुभाष जी की प्रतिमा को बहुत बखुबी प्रदर्शित किया गया है नया विक्सित कर्तव व्यपत एवं नया संसत भवन विश्व के मानचित्र पर अमिट चाप छोड़ता है यह विश्व पतल पर अपनी नई पहचान बनाने और तीजी से विकास करती हुए नय भारत का प्रतिबिम्ब है संस्कृटी मंत्राले की जहांकी इस संदेश के साथ की भारत है लोकतंत्र की जननी भारत की लोकतंत्र में सदैव आस्था रही है वैदे काल में सभा और समितियों की नीव रखी गई थी भारतिये लोकतंत्र प्राचीन काल से सामाजिक सदभाव, समावेशिक्ता, समानता, समरस्ता और स्वतंत्रता से परिपोन रहा है वेदों में सभा, समिती और संसत जैसी जन भागिदारी वाली संस्थाओं के उलेक इसके प्रमाण है महाजनपदों में हमारी सम्रिथ लोकतंत्रिक विरासत का उलेक मिलता है जैन और बौध दर्शन में भी लोकतंत्रिक परमपरा के अनुसरन के दृष्टान तो मिलते हैं इसी तरह के संदर्ब हमारे अन्यग्रंथों में भी हैं उत्तरमेरूर, उकल एवं अन्य स्थानों पर उत्केर्ण अभिलेक हुमें निर्वाचन पद्धती एवं प्रक्रिया के नियमों का उलेक है चंद्रगुप्द, अशोक, कृष्णदेवराय, अकबर और शिवाजी जैसे महान शासकों ने अपनी अपनी शासन व्यवस्था में लोकोन मुखी शासन के श्रिष्ठ उदाहरन प्रस्तुत किये हैं पंचायत और ग्रामसभा जैसी व्यवस्था भारत के काउं में विशेशकर इशान्य भारत की राच्यों में भी परंपरा से दिखाई देती है हमारा सुद्रन सम्विधान हमें हमारे देश में लोकतंत्रक व्यवस्था की सदा आश्वस्थी देता है अपनी सुदेर्ग और गौरवशाली परंपरा के कारण ही भारत को लोकतंत्र की जननी कहा जाता है समानो मंद्र समी इसमानी समानी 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 And as the tableau from the Ministry of Culture passes on, we have cultural performances. The theme, Vande Bharatam, Naari Shakti. For the third year, the Ministry of Defence and the Ministry of Culture present their cultural extravaganza. Vande Bharatam, 1,500 dancers, 30 folk dance styles, 199 are tribal dance artists, we have Bollywood artists and classical dancers. And this grand performance representing the cultural splendor of India, a symbol of the tireless creative work of the Sangeet Narduk Academy and the Zonal Cultural Centres, an autonomous body of the Ministry of Culture. Out of the total of 1,500 female artists, we have 199 from the tribes, 399 classical dancers and 56 from Bollywood. Of the masks that will be seen here, 57 masks are related to tribal dances, while 63 are used in folk dances. Kuchipuri, Kathak, Bharatnatyam, Satriya, Udisi, Manipuri, Mohaniyattam. You name the dance form, they are all going to be represented here. Beauty and culture with perfect grace, rhythm and diversity. It's a very proud moment for India to showcase the complete kaleidoscope that makes up this great nation, a nation we call home, a nation that we belong to. Cultural performances, Vande Bharatam depicting Nari Shakti, here on Kartavya Path. Everybody wanting to identify with a particular dance style, familiar to them, close to them or close to their state. So everybody all set to witness this beautiful segment of the Republic Day Parade as India comes together to celebrate its 75th Republic Day. A lot of agencies have put in their effort to synchronize the sound system. Each dancer beautifully choreographed and synchronized. भारत, यानि भव्यभूगोल और अतुल्य इतिहास, शास्त्रों के मूल सिध्धान्तों से समावेशी सम्विधान तक, शून्य के आविशकार से डिजिटल विश्व में व्यापक छलांगे, पंचांगों के खगोलिय गणिच से चंद्रयान की सफलता, दुनिया के कॉर्परेट क्षेत्र में भारतियों का सम्मान जनक रुद्वा, विश्व शक्ति की डगर बर बढ़ते कदम, ये परिणाम है देश हितकों समर्पित सोच का, सदे हुए सन्निष्ठ नित्रित्व का, कर्मयोग के कार्यान वयन का, ये है संकल्प से सिद्धी। सद्रित्रित्र बंदे भारतन नम तुझे ए नम तुझे शद्रित्र नम तुझे नमन तुझे सब त्ल्प लिये जोगी हमें उन्हें सिद्धी तक पहुंचाला है हें है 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 न फार फार वार विड़े चनिले साथ साथ ये जम्व पूली है स्वर्ग मूवी छेनम् तद्थे सकतिंग ड़ी तदंड शेनम् तदकेसि लिदो मिग्ठकरद ग में हैं वर्मूवी प्रुने मियायन कलक शना करुजंग तकती कुंत र्डर रर्दुम वे शेन खरुमी भीक्या लग पूवी था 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 गुदा देन्या काट तेरे केट था घुने था धा धागे दिगेदा धादेन्या जचありがとうござबंड़ है ऐसे छॉर खुणी नमन तुछे, नमन तुछे शत्नमन तुछे, शत्नमन तुछे, संकरडलिए, जो कि हम répondre उन्हें जित्थी तर मोंचाना है हुआ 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 है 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 कर फ्ञंब बढल पर बाल फज्ट परता टॉर माउन यजी ए-दिला-ब अंगे मारतं अंगे मारतं ये धरती क्या गर्थब की है शांती का माइद दिखाती है इसी लिए ये भारतों में शांती रूत कहलाती है संकल्प से सिद्ध के लिए हमने लिए हैं पांच प्राण विकसित भारत का लक्ष घुलामी के हर अंच से मुक्ति करें अपनी सम्रिद्ध विरासत पर कर एकता और एक जुटता हमें रहे करतव्य की भावना अग द्रिष्टी है वर्ष दो हजार सैंतालीस पर जय है जमार जय है खिसार जय है विद्यार जय है अंसंधार आले शक्ति युवा शक्ति नाले शक्ति और युवा शक्ति खरती द्रगती में यूबता जय है जमार जय है निसार ना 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 बंदे पारतन तुम्दे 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 पारतन कर गर पर फिर ने के छड़े लेगी संस्कृति हमारी गुर्वशाली संसार हमारे बलशाल संस्कृति हमारी गुर्वशाली क्यों करक लेना हम पनबार हम आ रहे हैं हम पनबार पहुच कर शिखर पर ही लेके अब लंगम आ रहे हैं हम बंदे, बंदे ओ आ रहे हैं हम बंदे, बंदे, बंदे संकल्क लिए जो ही हमने उन्हें सिद्धी तक पहुचाना है बंदे, बंदे बंदे, बंदे बंदे, बंदे बंदे, बंदे बंदे बंदे, बंदे बंदे, बंदे बंदे, बंदे की सका सूरय है। प्रकाशित कर रहा थे विश्व को भारत की विश्व शक्ति किरणों से विश्व शक्ति ct पर temps सामरिक नलजी संस्कृति सामाजिक और यहांग थ्योगिक हमारा लक्षय है विश्व और भारतिय जनता की सुख समरिद्धी हमारे विश्व कुटूम्ब के लिए ये हो सकता है, हो के रहेगा, वर्ष दो हजार सेंतालीस हम आ रहे हैं, भारत की सांच्रितिक विविद्धा को इन कलाकारों द्वारा यहां करता दें पच्पर प्रस्कित किया लिए प्रस्कित किय दूस्थ किया लिए। इन क्वारां में आव सब्सक्वेट परेशनिय कोले सांच्रिट कि लिए भारता लिए विए तोस्तिकल आवरातिये लिएष गूस्थ कर्णा का किवारतिया लिए लगान चाहां कित लिएक्टकल से बांच्पक उन प्राफ्ट बेराग देशे निर्टोटे इनले। ये टारब्ध चाइ इडंद प्राफ्स जाट अच ख लूख जाजब इन थार लूख चाई फट्टार लूख सर्थ श्लीघन एर लूख चाई पुट्टिंज ऑन टक्रिंटबेस विःज कंवेंगां से थे इंप्रू कर्ट और लूहत्ट कर्थवे बूख से प्सक्राइब करता बाद हमारे से अब्सकेयारी व्रेप इन इन कि इन्हेंगी स्वेड़िंगार्ट आयवार्ट है the crowd's restless because they know that they have to be alert to the riders who will flash by we have the invited guests from various states and union territories dressed in their traditional attire also witnessing this historical parade paying attention to what is going on on the ground President Macron Prime Minister Modi all watching the riders of this combined contingent all women and we can now see their headlights on as they are approaching the saluting days they are determined mentally alert and physically fit group with unmatched courage stamina and precision in handling their moving vehicles it's indeed creditable to them that they not only have to maintain speeds maintain a balance and also complete their maneuvers in the stipulated time but also have to be alert to any untoward event that might take place and they do this ensuring that it is done efficiently and in complete safety assistant commandant Seema Naag of the team right in front on motorcycle as she salutes Misha Naag of the team right in front of the team right in front of the team right in front of the team करते हुए से ठीक पेचे, सर्वत्र सुरक्षा, CRPF, BASF और SSP की महिलाब कर्में। सीवा परही, किस्टी रूम हम एट अंप्राइड, किस्टी रूम्गाउन, वे में। अंप्राइड, किस्टी एक विनुगाउन, वे में। all deployed in the hinterland of the country you'll agree that the choreography requires innumerable hours of practice and exacting standards and as thrilling as it is to see the sport we must also warn our viewers not to try this or attempt any of these maneuvers on our roads please remember that they are professional riders who have received several hours of training I'm in an information कर्टविपत पर DSF की महिला कार्मे को द्वारा Command Inspector Sonia Banwarie के हाथों में और 27 महिला कार्मे को सहयोग करते हुए योग से सिध्धी मन और शरीर के सामंजस का प्रदर्शन Constable Anita Bharti और साथ अन्य महिला कार्मे के साथ उन्हें इस formation में दीखा जा सकता है Constable Rekha in 11 others proving that yoga is essentially a spiritual discipline based on an extremely subtle science the emphasis on discipline and exercise through yoga Sadhana, Constable Shivlila with 9 others single-minded concentration allowing them to perform on those beam rows Constable Vijayta, Belale, Rao and 18 others demonstrate the oneness of thought and action in Tanmayata CRPF, BSF की एक महिला तमान के समय सलामी मंच के सामने संतुलन और शोरिय का असाधारन उधारन पेश करते हुए अनंतता तेजस्विता शूलो आस्मान जैसे फॉरमेशन्स SSB और CRPF के महिला कार में करतव पत को गर्म जोशी रोमांच से सराबोर करते हुए उपस्थिजन समू आलादित है रोमांचित है करतल दहीं से अबनंदन करता हुए इन जांबाजों के नायाब जानदार यादगार प्रदर्शन Precision to the split of a second that has all of us watching them mesmerized by the kind of antics they are performing today Constable Neelam Grave with two others Constable Poonam with five others Doing the Chandrayaan Achieving greater heights Women of the SSB, CRPF and BSF A Kagrata Constable Sheikh Kajalilahi with eleven others Displaying mindfulness Which shows the balance that they achieve between personnel A team work that is on display अगली formation की फिशे वस्तु है समनवे स्थिरता समावेशता का बेजोड प्रदर्शन The human pyramid Formed by Constable Vandana Yadav and 47 others Creative choreography, innovative postures, routines that defy gravity Balancing themselves on moving vehicles fitted with their props Nari Shakti Balancing things at home, balancing our work And now balancing with perfection on Kartavya Path Breathtaking formations, perfect balance, totally focused and seemingly effortless So after gravity defying feats on the ground We now await the grand finale of the Republic Day Parade The Indian Air Force will present a breathtaking fly pass Precision at tremendous speeds will be on display today And we will witness some awe-inspiring aerobatics done with professional precision In fact traditionally fly pass also serve as an aerial salute They show respect, display aircraft, showcase flying skills and delight the public To attend the beach We will be in a 400-50-50-50 This Wei prisoner ship all here And we will be on the 100-50-50 You will be on the 900-50-55 You will be on the 50-50-50 Which will be on the 100-50-50 The enemy of Yadav and 47 others The enemy of Yadav Yadav and 48ers Do not accept way This has been on top of these So after this weekend We will be on the 100-50-50-50 The enemy of Yadav and 48ers और नियन तुरंड का प्रदर्शन होता है फ्लाइपास्ट वाई उसेना इस अमारों को नई उचाईयों पर ले जाती हुई कुछी देर में यहां शांदार फ्लाइपास्ट and today we showing you actually, aerial shots taken the effectivement to actually make the whole fly pass become very real for you and these are shots taken from Brachand, the first formation which is in a short while for now will go past the saluting base and these shots have been specially procured and represented here so that not only do you get a real or if you want उत्सोरी गार बार समय लाट टयां कि यहां कियो था कार्चाहू प्राचाल प्रेखाट, इनिग प्रचाहू की लेखने हैं। और इन कार्चाह भाटैस जान का एक वेखने हैं। अधन्सलाइक लीकोटर बाराफ लीकर्ट लीपक्ट की आपके ऑंट लीकोटर अपटेर्ट अवाब कर लीपक्ट वायज जीन, ुप्टेय क अजा लीकोटर इंपाटर अजिए इन लीपक। helicopters of the 116 helicopter unit known as the tank busters और प्रचंट फॉर्मेशन के बाद अगली फॉर्मेशन होगी तंगेल यह दुरश्य कैसा देखता है यह फॉर्मेशन आपके लिए खासतोर पर इनको रिकॉर्ड किया गया और इस समय आप इनने देख सकते हैं और कुछी देर में यहाँ पर heritage flight का डकोटा विमान और दो डॉनेर विमानों के साथ विक फॉर्मेशन में यहाँ से गुज़रेंगे 1971 के भारत पाक युद में वायू सिना की ट्रांसपोर्ट फ्लीट की शांदार भूमिका को तंगेल एरड्रॉप से याद करते हुए इस फॉर्मेशन का नाम रखा गया है विंग कमांडर एके सिंग और विंग कमांडर एच डिकाला डकोटा विमान को पुड़ा रहे हैं तंगेल टू जो डॉनर विमान है उसकी कमांड विंग कमांडर शुभम मिश्रा के हाथों में उनके साथ फ्लाइट लेटिनेंट साइश श्वध्धा और जो दूसरा डॉनर विमान होगा उसमें स्कॉर्डन लीडर नेकिता मलोत्रा और उनके को पाइलट फ्लाइट लेट लेटिनेंट एन गुरुनाथन तंगेल फॉमिशन में निगाहें आकाश की और राश्रुपती भवन की तरफ वहां आकाश में एक एक करके ये हावाई जहाज करता वेपत की और बखते हुए अनिव दिवश्टी श्काश लाइ वीक इन एक एक ये तंगेल फॉमिशन going past a saluting base and now after tangal we look forward to the next formation which is the urgent formation named after marshal of the air force urgency and these are shots from the formation taken and these are not live shorts we'd like to remind you this formation will be led by the c-295 the latest tactical transport aircraft of the indian air force from 11 squadron being captain by group captain prashant singh nagy and wing commander vikram seat with two c-130 j tactical transport aircraft in vik formation being flown by group captain ankit raj singh and squadron leader spash helawat to the right and wing commander manish vyaas and squadron leader kevi prasad to the left all from 77 squadron known as the veiled wipers करता वे पत्च के उपर urgent formation एफोस के marshal urgent singh के नाम पर ये formation करता वे पत्च पर धूप तो निकल आई है लेकिन अभी आगाश में धुन्द बागी है इसलिए धूनना पड़ता है इन formations को लेकिन उत्चुकता बरकरार और ये अगली formation नेत्र formation ये उसके दृश जो पहले record किये गए हैं और इस समय हमें इने देख सकते हैं आकाश में नेत्र आकाश में आखें चाहिए तो के लिए एंब्रेयर विमान इस formation की अग्वाई करेगा स्वादेशी निगरानी सिस्टम से लैसी एरबॉन अर्ली बार्निंग एंड कंच्रोल है ये शत्रु के विमान को बहुत दूर से पहचान कर अपने लडाकू विमानों को उन्हें नश्र करने का निर्देश दे सकता है इस वि प्रेर की कमान गुड़ काप्टन एस गुना शेकरन सुगह 30 में गुड़ काप्टन उतर कुमार और विंकमांडर मनीश जाखर विक परमेशन में औरान भर्टे हुए कर तविपत के ऊपर से गुजरे you know viewers the special shots that we are bringing for you the pre-recorded ones are the closest that most of us can get an experience of actually being in one of these aircraft and flying them here these are shots of the Varuna formation Kartavya Pat will now resonate with excitement Varuna is the god of sea and rain the deity of the coastal landscape and according to an Indian Navy pilot it's a very very special plane for them so an Indian Navy P8I maritime vehicle leading this formation with two suit 30s of the Indian Air Force in Vic formation the PA tie being flown by commander Ruchit Gore along with group captain Manoj Yadav and wing commander Parvinder Singh Chehal as Varuna 2 and 3 flying the Sukhoi's of 31 squadron popularly known as the Lions the Lions roaring across Kartavya Pat today Varun formation के बाद अगली formation है भीम और ये भीम formation के दृश्ष जो हमने record किये हैं ये cockpit से किस तरह दिखता है आकाश और ये formation शक्ति का प्रतीक भीम और इस formation के अगवाई भारी और शक्तिशाली ट्रांसपोर्ट विमान C-17 कर रहा है वाई उसेना के C-17 विमान की कमान ग्रुप कैप्टेन समीप निजहावन के पास है और इसके साथ दो सुखोय 30 विमान स्कॉर्डन लीडर अमित कुमार यादव और विंग कमांडर अक्षे अरुन महाले की कमान में कुछी देर में यहां करतावे पत के ऊपर से गुश्रेंगे इस इस देम फॉरमेशन और नाव गवाई नाव गुश्रेंगे करते कि अपर इस देमें सक्षिर और रपकार्णी अ करते कि अपर अपराई स्क्राविध Almost Terry दिवे अपराई स्क्राव ज विस्यार क्यों कि परेंगे विप्रै विस्ट्रेंगे लिए रुविर लिए भुवर अपरादवे लिए उन बार्कारदेंगे now we have the Amrit formation and these are views that you can see of that all Jaguars formation derives its name from Amrit Kaal India's vision for 2047 be flown by six Jaguar aircraft led by Group Captain Nagendra Visek along with his wingmen wing commander Manorat Sabarwal wing commander Vishwanathan Naga wing commander Jay Krishnan squadron leader Akash Karpe and wing commander Chakrapani Kajla all from the 14th and 5 squadrons popularly known as the Bulls and the Tuskers respectively lag-bhag 600-700 km Pratighanti Kajla ki riftar aur unchai 300 meter ki Aakash me ojhal ho gae 6 Jaguar viman Group Captain Nagendra Abishek ki command me Aagli formation Vajrang Bharat-e-Vayu Sina ke 6 Rafal ladaku viman Marut formation me Yedrushya cockpit se formation ki command sa mahali hai group Captain Abishek Tripathi ne unke saath wing commander Chaitan Yasur Ivanshi, squad leader Yash Sawalkar, wing commander Amit Verma, squad leader Sushil Shinde and squad leader Vijay Chandguday. All Rafal aircrafts the Vajrang formation meaning diamond bodied showcasing six Rafal fighter aircraft of the Indian Air Force led by Group Captain Abishek Tripathi with his wingmen wing commander Chaitan Yasur Ivanshi, squadron leader Yash Sawalkar, wing commander Amit Verma, squad leader Sushil Shinde and squad leader Vijay Chandguday all from 101 squadron known as the Falcons Trisul Formation Trisul Formation Karthavay Patth 之 que saamne je nehar hai ke oopar se quchy dair me Teen sukhoi 30 MKI Darku Jahaz Trisul Formation me g privilege 900 km Pradighantye ki rapper Huraayi ga nache karne ke liye Trisul Formation क्या गवाई कर रहे हैं गूपकाटन सचिन अरोड़ा और के साथ गूपकाटन ओमार ब्राउन और विंकमांदर नफ्योट सिंग as these sue 30s go past the saluting base flying at these heights and speeds the pilots are rigorously trained to handle extreme physical and mental pressure and the focus and expertise with which they fly maneuver change direction and speeds at these heights requires unparalleled courage determination and passion for flying visuals now of the VJ formation to mark the conclusion of the Grand Republic Day celebration we will soon see an Indian Air Force Rafael displaying the VJ maneuver we will see the Rafale flying at a speed of 900 kilometers per hour all set to touch the sky with glory as it executes the victory roll maneuver over Octavia Park also called vertical Charlie it's a very spectacular maneuver in the vertical Charlie and acrobatic maneuver in which the aircraft pulls up vertically and carries out roles at that altitude before stabilizing at a higher altitude aircraft was flown by group captain Arun Kumar and co-piloted by squadron leader Shivangi saying boats from 17 squadron known as the golden arrows so all heads turning skywards and the gaze is searching for the glimmer of silver we are once again filled with wonder and respect for the brilliance of this display by the Indian Air Force Shandar fly past hummer a by you we run a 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 an a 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 को बढ़ जो गड़रे की जा पाइब ये उन दुट था कर्ता विया प्राथ तड देट श्टेल अज्टाबसे दो घ्टेंज का इंड यंग यंग प्रूह व्यों केश्टा इंग मूझ अज़ तरिक इंग पॉर्द फ्टेशन अनुर्ट औरॉट रट रट साथर्ट कि अशी डिल्टी प्रेच्ट आप प्रेश्फ औरेश लग। जया हुच प्रेश यह लग नाप लिए liber लग विए स्थर और मैंगे तो बस्टिटिये अजा यो एंड टूप मैं मतलि अवी ल। और आप अपलाजिट आफे छोरे स्वाराइए ने रश्राइब अजैजए अजालिगस ब τ मराइज कि ऑर फन्सकेल की थesting ने सब इस्केश अश्राइजों का थसी सब Yani कि अची कि अ मुझे कि अची कि अ मुझे रपक्रेंगारा जो है अ मुझे उनक सेमर्भ था या the past seven decades and a glimpse into its future aspirations. music plays कहते ए्पटला की आबाने प्रफ जात्म, मुझ यज जज कुझास पायद की जबानेàng प्रफ जयिए जानि ट्फ ऐस मैं ध्रफ उनिस्फिर इपर्टन एफ ड्रफ भराइंस development अभर सब्सील आप numa BT season और प्रेव सक्तेजु जारी चूचू थ्पर्सेजु जाहत अप्नोझ रेप्नाजर को चार लिचानी ये जो अजयगा निया भी ट्रेवे निया लेवेड सेथ हैं and other dignitaries who are present here everyone waiting to see this spectacular इस बार का गणतनत्र दिवा समा रहो कई माइनों में खास है इस बार विशेश रूप से आमंत्रित लगभग 13,000 अदिधियों को यहां बुलाया गया उनके लिए विशेश दीरगाओं में स्थान निश्चित किया गया और इस समय पाननी राश्ट्रोपती आज के समारों के मुक्यतिती फ्रांस के राश्ट्रोपती प्रस्थान कर रहे हैं सलामी मंच से पाननी प्रधान मंत्री और अन्य गन्यवाने व्यक्ति एक भव्य और शांदार समारो जिसमें लगभग 40 वर्षों बाद बहुत लोगों ने बगगी को पहली बार देखा एक पीड़ी बदल गई इस दौरान जब पिछली बार करताव्य पथ पर ये बगगी आई थी और आज ये फव्य समारों हमारा प्चतरवा गनतंत्र दिवस देखा प्रशीजा जाई टेर लुक्रीम कमांड़ ती आरा के रच प्राइब अवाद कि प्राप प्राई और एड बाद आए तूर प्राइब प्रश्या प्राइब अ sónd theожд of another parade showcasing India in all its myriad electrons, forms and strengths An aspiring nation on the move a country into its own learning and growing and yet at times leading with knowing capable paradoxical, dependable and vocal not very describable but yes very relatable in fact in India similarities make us one and our differences make us strong and as we conclude our 75th Republic Day celebrations here on Kartavya path the thousands who came to see the parade go back home we once again wish with all our warmth it's a day of celebration the president's bodyguard to position themselves to the right of the left of the bunny and escort the dignitaries towards rush with a power warm smiles warm feelings and a warm sense of satisfaction so all those who got out early in the morning I'm very content yes it was worth it yes it was worth coming out here to see India a resplendent vision a slice प्राश्ट्रपती जी की बग्गी की अगवाई अपने घुडे अरजुन पर रिसालदार सुंदर सिंग तमर्थ कर रहे थे देश के उप्राश्ट्रपती शी जगदीब धंकर, उनकी पत्नी शीमती सुदेश धंकर, मानिय प्रधान मंत्री शी नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री शी राजनात सिंग, राश्ट्रपती महोदया के प्रस्थान के बाद एक के बाद एक गंडमान अतिती समारो इस्थल से प्रस्थान करेंगे उपस्थित जनसमु उतकंठा से अपने अपने स्थानों पर मौजूद हैं जिनोंने देश की समर्द सांसकितिक विरासत और वैभव का अलोकिक प्रदर्शन देखा जिनोंने सामरिक शक्ति के प्रदर्शन देखे प्रस्थान कर रहे हैं करताविपत स्थित सलामी मंच से अच्छी नियु देखे नियुव ग्याँ प्राट से रेखे सहसी कृट्यू देख प्रदर्शन देखे लोगई बाष्टेशन देखेंट्र थेखें नियुव य दिनोट्रें सलुट ठीमच पर देखेंट रहे हैं धर मौतिक व्रूद भवफ्टेश देखें जिनोग्ति वित्व की वीर्डाविव पजैसंप्टे आव मेन हो और संब फ्यांदों । यंदेशने रीघूरे जह वीक चौनलगी मेन कामद 독्नलश्व scandalט हैं व्यां मेका कि मेने की वाल एकलो Barn भी वीर स्थिवें निहांट एप्यों से ए serie लेज़ेगल सिन्च रूक बेचे मिए और सेमारी कारि जाल, लूक वफिश पारे लूसजा ये समारू का वो हिस्सा है जिसका यहाँ आने वाले हर व्यक्ति को इंतजार रहता है प्रतीक्षा रहती है जब प्रधान मंत्री दर्शक दीरगाओं के निकट जाते हैं और उनका भिवादन स्विकार करते हैं बहुती रोमान से भरे हुए खशन होते हैं जब वो प्रधान मंत्री को अपने इतने निकट पाते हैं ये वो दीरगाए हैं जहाँ पर विशेश रूप से बुलाए गए अतिथी अलग-अलग योजनाओं के लाभार थी और अनंद सूत्र के बुनकर और कारीगर इसके साथ-साथ स्वेम सेवा समू के लोग गाहों के अलग-अलग प्रतिनी थी ये सभी यहाँ पर मौझूद और इनकी दीरगाओं के सामने से प्रधान मंत्री गुजरते हुए अभिवादन सुईकार करते हुए अभी जली लूजब ये साथ-साथ-साथ ठात्हिए्टी इस्युर्टी कर्या लूब आना प्रक्रमिन। प्री। घास्वी साथे सब्सक्राम हरा उन स्क्राइच है तुर बास याजय परूल हैा अर्टिक झारिक येक कैसर जोनी सल्टी है अभी जोन एंलिश्टीन लीज्टर्वारे थे सेदुखे इंद przedstawा देंड दानिन कि अंहुनरी कियomed कि थीजिए्स we can see right in front of us as Prime Minister Narendra Modi walks along the enclosures that has the largest democracy in the world India has kept its democracy vibrant and strong its people are its priorities